हर चीज़ की एक हद होती है, बहुत हो गया, अब नहीं चलेगी तानाशाही, अब नहीं चलेगी केवल एक बयानबाजी, अब नहीं चलेगी केवल लोगों को समझाना कि अब होगा अब होगा। बहुत नाटक देख लिए, सात साल हो गए, चौरानवे हज़ार बहाली से लेकर सिक्स एस टी टी बहाली और ये सेवेंथ चरण का बहाली, कुछ नहीं, कुछ नहीं। सरकार केवल आश्वासन देती रही और सारे नौजवान जिसकी हालात बहुत बिगड़ रही है परिवार की, लोग बेचैन है मेंटली रूप से, फिजिकल रूप से, हर तरीके से एकदम से टूट चुके हैं। और ये सरकार ऐसी है जो अपने मनसा को पूरा करने के लिए, किसी को भी रोज़गार न देने के लिए चालू हो चुकी है और सबों को वलगरा रही है। और केवल यह चाहती है कि बिहार के लोग न पढ़े, गुलामी खटे, ताकि उनकी जातिवाद बनी रहे और उनकी सरकार बनी रहे। तो अब ऐसा नहीं होगा, सभी लोग बिल्कुल तैयार हो जाए। कहा जाता है कि जब जागो तब सगेरा, और अब जागने का समय आ गया। अब जागो, कब तक, आखिर कब तक अपने हक से पीछे हटोगे? अपने हक के लिए लड़ना सीखो। लोकतंत्र में अगर आप अपने हक के लिए नहीं लड़ते हैं तो ये सरकार आपको कुछ नहीं करने वाली। ये एक ढोंगी सरकार हो गई है। पूरा शिक्षा विभाग जो है भ्रष्ट हो चुका है। ये नोटिस में लिखा नहीं कभी नॉर्मलाइजेशन या किसी भी तरीके का, और ये लगाती भिन्न भिन्न प्रकार के आरोप, और जो क्वालिफाइड है उनको भी अंधेरे में रखती है। तो एक ऐसी सरकार जो हमारे उम्मीदों को तोड़ रही है, तो पूरे तरह तैयार हो जाइए। और एक सारे यूट्यूबर से मेरा गुजारिश है कि इस तरीके के इतना वीडियो नहीं, इतना वीडियो नहीं कि सारे लोग जग जाए और गांधी मैदान से इसकी शुरुआत होगी महा आंदोलन की। और उसके बाद देखते हैं कि कैसे आपका चौरानवे हज़ार या सिक्स चरण या एस टी टी दो हज़ार उन्नीस का कैसे बहाली नहीं होती है। आर पार की लड़ाई होगी। अब अब जगने का समय आ गया, उठ जाओ और गांधी मैदान से इसकी शुरुआत होगी। और एक ऐसी शुरुआत, या तो सभी लोग उसमें जल जाएंगे या पूरी सरकार के सिस्टम को बदल के रख देंगे। तो तैयार हो जाओ और अब जगने का समय है, अब सोने का समय वक्त गुजर चुका है, बहुत हो गया। हर चीज़ की एक हद होती है भाई। अब होगा महासंग्राम और ये हो चुका है शुरू यूट्यूब के माध्यम से, और उसके बाद हम लोग रोड शो के माध्यम से करेंगे। सभी लोग एकजुट होकर और क्वालिफाइड डिस्क्वालिफाइड की लड़ाई बंद करो और सरकार के विरुद्ध एक ऐसी आंदोलन की शुरुआत करो जो आपके हक को छीन न पाए। जागो, उठो और चलो, और तब तक चलो जब तक कि आपको लक्ष्य प्राप्ति न हो जाए, अर्थात आपकी जब तक बहाली न हो जाए। इतना दबाव बनाओ, इतना लाचार कर दो कि सरकार घुटने टेक दे और हमारी हर बातों को वह स्वीकार करे। अभी कैसी नाराज़गी देखिए, तो हर चीज़ करने के बाद भी आपको नौकरी नहीं मिल रही, बहाल नहीं हो रहे हैं। तो लर्नर आइज वाई VRP के सौजन्य से मैं आपको अब महासंग्राम की शुरुआत कर रहा हूँ। B R B.